Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज हम जानेंगे कि अग्रीस को हिंदी में क्या कहते हैं, iska matlab kya hota hai और कुछ एग्जाम्पल्स। अग्रीस यानी इससे सहमत, सहमत होना, सम्मत होना, राज़ी होना, अनुकूल होना, सही मान लेना। In English its meaning is third person singular of agree. For example, she agrees with the proposed cities to the company policy, यानी उसने कंपनी नीति में की जा रही परिवर्तनों से सहमत है। तो गाइस, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताएं कि सून को हिंदी में क्या कहते हैं। We will see you in the next one. Thank you.